हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं चैनल UREXAM GOLI. आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग जान गए होंगे कि हम बात करने वाले हैं R P F ancillary tradesman दो हज़ार उन्नीस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको पता है आप लोगों के सारे के सारे टेस्ट हो चुके हैं, फाइनली आप लोगों का मेडिकल भी हो चुका है। बट फ्रेंड्स क्या हुआ, बहुत से कैंडिडेट के मन में संशय था, सर मेरा टेस्ट क्वालिफाई हुआ, सर मेरा रिटन एग्जाम क्वालिफाई हुआ, फिर मुझे मेडिकल के लिए क्यों नहीं बुलाया। बहुत से कैंडिडेट का कहना था मेरा हर एक चीज़ क्वालिफाई हुआ, फिर मुझे मेडिकल के लिए क्यों नहीं बुलाया। किसी का कहना था सर मेरे को मेरे मार्क्स चेक करने हैं, किसी को जानना था कि सर मेरा किस कारणवश सिलेक्शन नहीं हुआ, मुझे यह जानना है। तो दोस्तों इसी के चलते मैंने आप सभी से बोला था इसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही उपाय है, वो है आर टी आई, मतलब right to information act दो हज़ार पाँच, जिसके तहत आप अपने संबंधित विभाग से कोई भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं जो आप पूछना चाहते हैं। तो दोस्तों यही हुआ, मैंने बोला था कि आप लोग यदि आर टी आई लगाना चाहे तो मैं आपकी आर टी आई लगा दूंगा। हाँ तो फ्रेंड्स इसी क्रम में नाम निकल के आता है हमारे दोस्त मित्र किसका, जितेंद्र कुमार सैनी जी। हालांकि आर टी आई तो बहुत से कैंडिडेट ने मेरे से फिल करवाया है, बट किसी का थोड़े आगे किसी का थोड़े पीछे हो सकता है आर टी आई का रिप्लाई। तो दोस्तों इनका आर टी आई का रिप्लाई आ गया है, इन्होंने जो जो क्वेश्चंस रखे थे पूछे थे उनका रिप्लाई आ गया है बाकायदा, मार्क्स वगैरह हर एक चीज हर एक चीज। तो फ्रेंड्स हम जानते हैं कि आखिरकार क्या बोला है आपके इनके आर टी आई में, हम वो जान लेते हैं। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन को प्रेस कर लें। और यदि आप भी चाहते हैं कि सर मेरा भी आर टी आई लगा दीजिए, मेरे को भी अपने मार्क्स चेक करने हैं, मेरे को भी जानना है मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, एंड इसके साथ साथ वगैरह वगैरह आपकी और भी क्वेरी हो सकती हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको जाना होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, यहाँ पे एक लिंक दी होगी, आप उस लिंक पर क्लिक करना और उस लिंक पर पेमेंट करने के बाद आपको एक ऑप्शन आएगा जिसमें आप अपनी इंफॉर्मेशन सबमिट कर देना, लिंक मिलेगी। ओके तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे, और आप चाहें तो इसके लिए एक वीडियो भी देख सकते हैं, कॉर्नर पे मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जहां पर आप क्लिक करके सारी की सारी प्रोसेस देख लेना कैसे आपको आर टी आई के लिए रजिस्टर्ड करना है। ओके तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे और देखते हैं जितेंद्र की आर टी आई का रिप्लाई। फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं जितेंद्र कुमार सैनी, ओके इनका आर टी आई फिल हुआ था कब, बाईस तारीख को। इनको मात्र और मात्र आठ ही दिन लगे हैं और इनके आर टी आई का रिप्लाई आ गया। हाँ तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम आगे हैं अगली स्लाइड में, और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं जितेंद्र कुमार सैनी जी का आर टी आई रजिस्ट्रेशन नंबर है वगैरह, और यहाँ पर किस ऑफिसर्स की तरफ से यहाँ पर रिप्लाई दिया गया है, तो यहाँ पे नाम बोला गया है क्या, आप यहाँ पे नाम देख सकते हैं, तान्या करके है कुछ। ओके चलिए देखते हैं यहाँ पर चिंतान्या मारंदी, इनके तरफ से यहाँ पर रिप्लाई दिया गया है, ये सिक्योरिटी है। ओके चलिए देखते हैं इनका रिप्लाई।
तो डियर फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम आ गए हैं अगली स्लाइड में और बात कर लेते हैं यहाँ पर रिप्लाई की। जैसा कि आप देख सकते हैं information sought out under R T I act two thousand five, मतलब कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, जानकारी है, सूट आउट की गई थी आरटीआई एक्ट के तहत दो हज़ार पाँच के तहत। यहाँ पर इनका संदर्भ है ऑनलाइन एप्लीकेशन नंबर ये दिया था इनका, और यहाँ पर बोला गया है with reference to your request made through R T I act two thousand five vide your application under reference the यहाँ पर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन is furnished यहाँ पर here under. Okay, तो इसके अनुसार इनका क्या रिप्लाई आया है वो देख लेते हैं। जैसा कि जितेंद्र जी ने चार क्वेश्चंस पूछे थे, दो तीन चार, मैंने यहाँ पर बना बना के उनके अच्छे से सेट करके वहाँ पर भेजी थी। फर्स्ट क्वेश्चन इनका यही था, क्या सर मेरा जो मार्क्स है सीबीटी का वो कितना है और इसके साथ साथ मेरा टीटी का मार्क्स कितना आया है, ये बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर as per record your R P F ancillary C B T exam raw marks was यहाँ पर thirty seven point six six, मतलब कि आपकी सीबीटी के मार्क्स सैंतीस दशमलव छियासठ हैं या थे। Okay, and your T T marks was twenty eight, मतलब कि आपके टेट टेस्ट में मार्क्स आपको मिले हैं अट्ठाईस। जैसे कि आपको पता होगा दोस्तों, आपका जो टेट टेस्ट था I think forty marks का था, है ना, चालीस नंबर का, जिसमें से आपको ओनली अट्ठाईस मार्क्स मिले थे चालीस में से, और सैंतीस इनको यहाँ पर मिले थे, है ना। और फ्रेंड्स इनका सेकंड और क्वेश्चन क्या था, सेकंड क्वेश्चन इनका था कि सर मेरे नॉर्मलाइज मार्क्स कितने हैं। तो यहाँ पर बड़े दुख की बात है कि इनका नॉर्मलाइजेशन ऐसा हुआ, इनके मार्क्स thirty five point four six बचे। एक कैसा है दोस्तों, आप देखिए, as per record your R P F ancillary C B T normalise marks यहाँ पे thirty five point four six, मतलब कि इनके नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स घट गए। जी दोस्तों, इनके नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स घट गए। आप यहाँ पे देखिए सैंतीस से जी आ गए कितने, पैंतीस पर, इनके करीबन दो मार्क्स के समथिंग यहाँ पर लेस हो गए। इनका जो सीबीटी का मार्क्स था आप यहाँ पे देख सकते हैं सैंतीस दशमलव छियासठ था, और जब इनका सीबीटी का नॉर्मलाइजेशन हुआ तो इनका मार्क्स बचा पैंतीस दशमलव छियालीस, तो मतलब इनको लॉस में चले गए, इनके मार्क्स यहाँ पर घट गए। तो ये था किसका, जितेंद्र जी का सेकंड क्वेश्चन। अब थर्ड क्वेश्चन इनका ये था कि सर मुझे ये बताइए कि मेरा सिलेक्शन किस कारण नहीं हुआ, मुझे इसका कारण बताइए। जैसे कि मैंने पूछा था, बाकायदा इंग्लिश लैंग्वेज में पूछा था। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने बोला है as per as per record your total score was less than final merit list. तो दोस्तों यहाँ पे बात की है कि आपका जो स्कोर है वो कम है आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट से, कट ऑफ से। Okay, selected panel for constable R P F ancillary group B, यहाँ पे बोला है hence your name was not in final merit list selected panel. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐसे साफ कर दिया गया है कि आपका जो स्कोर है वो फाइनल मेरिट लिस्ट के कट ऑफ से आपका स्कोर कम है, इसलिए आपको ग्रुप बी का जो पैनल सेलेक्ट किया गया है R P F ancillary constable का, इसलिए आपको वहां पर नाम नहीं देखने को मिला आपका। एंड थर्ड क्वेश्चन इन्होंने पूछा था कि सर वेटिंग लिस्ट आएगी। फोर्थ क्वेश्चन, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्या सर वेटिंग लिस्ट आएगी? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रिप्लाई में दिया गया है, reply to the query like why does not include in R T I act. यहाँ पे इन्होंने साफ कर दिया गया है कि इस चीज़ का रिप्लाई हम नहीं दे सकते क्योंकि यह आर टी आई एक्ट के तहत नहीं आता। ओके, ऐसी इंफॉर्मेशन इनको भी प्राप्त नहीं होगी, इसलिए इन्होंने नहीं बताया है कि आपका जो वेटिंग लिस्ट आएगा कि नहीं। तो दोस्तों ये तो थे चार क्वेश्चन जो कि जितेंद्र कुमार सैनी ने पूछे थे आर टी आई के द्वारा, और उनको बाकायदा हर एक क्वेश्चन का जवाब मिल गया है। I think आप ये संतुष्ट हो गए होंगे। इनके जो जो डाउट थे, क्वेरी थी कि सर मेरे को मेरे मार्क्स जानने हैं सी बी टी के, मेरे को टेस्ट के मार्क्स जानने हैं, मेरे को नॉर्मलाइज्ड मार्क्स जानने हैं, मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ मुझे ये जानना है, और मेरी वेटिंग लिस्ट आएगी मुझे ये जानना है। चारों क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर बाकायदा दिए गए हैं, आप अच्छे से देख लीजिए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो चाहें वो कर सकते हैं। आप दोस्तों आपको बता दें एक चीज़ और चेक कर लेना, चूँकि मेरे पास अभी टाइम नहीं था इसलिए मैंने नहीं किया है। जैसे कि इन्होंने बोला है कि आपका selection final merit list cut off के वजह से नहीं हुआ है, मतलब कि आपका जो कट ऑफ गया है उससे कम आपका मार्क्स आया है, इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो आप यहाँ पे टोटल कर लेना, थर्टी सेवन में से टू लेस कर दो, मतलब कि थर्टी फाइव और ट्वेंटी एट, ये आपका मार्क्स क्या है टी टी का है ना। इन दोनों को प्लस करो, इन दोनों को प्लस करने के बाद आपको क्या करना है, आपको देखना है आपका cut off. Okay, cut off को देखो और फिर चेक करो कि आखिरकार आपका कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स जा रहा है या फिर कम मार्क्स जा रहा है। जैसे कि दोस्तों आप यदि प्लेस करेंगे तो यहाँ पर आपकी वैल्यू आपको पता चल जाएगी और आपका कट ऑफ भी वहाँ पर शो हो रहा होगा कि आप किस कैटेगरी से हैं, आपका कट ऑफ किया गया है। यदि आपका ज़्यादा कट ऑफ से मार्क्स जा रहा है तो फिर आप और स्पेशली रीजन पूछ सकते हैं, वरना आप यहीं पर संतुष्ट हो जाएंगे कि हाँ सर बिल्कुल सही बात है, मेरा कट ऑफ से कम मार्क्स आया था इसलिए मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। I think दोस्तों देख लेना अच्छे से कट ऑफ, क्योंकि यहाँ पर sixty three point forty six के समथिंग आपका मार्क्स जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, साठ दशमलव तैतालीस के समथिंग जा छियालीस के समथिंग जा रहा है। I think बहुत ज़्यादा है मार्क्स, देख लेना अच्छे से आपका कट ऑफ गया है तो कितना। तो दोस्तों ये तो था किसका, जितेंद्र कुमार सैनी का आर टी आई का रिप्लाई, जो कि मैंने बाकायदा बाकायदा बता दिया है। यदि आपका नहीं आया है तो दोस्तों आप भी देख लीजिएगा, आपकी ईमेल I D पर आ गया होगा।
नहीं तो वन मंथ के अंदर अंदर आ ही जाता है। इनका तो आठ दिन के अंदर आ गया। किसी प्रॉब्लम इशू के कारण थोड़ा लेट हो जाए, बट आपको एक महीने के अंदर अंदर देखने को मिल जाता है। ओके फ्रेंड्स, I think आपको कोई क्वेरी नहीं रही होगी। यदि कोई हो तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर देना। और हाँ, यदि आप भी चाहते हैं कि सर मेरा आरटीआई लगा दीजिए, तो जाइए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर आप क्लिक कर लेना। पेमेंट करने के बाद आपको इन्फॉर्मेशन के लिए एक लिंक मिलेगी, डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद उस लिंक पर अपनी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दे देना। ओके, इन्फॉर्मेशन दे देंगे, आपकी आरटीआई बाकायदा लगा दी जाएगी। और यदि आपको नहीं बन रहा है तो आप यहाँ पर कॉर्नर में एक वीडियो आ रहा होगा या फिर एंड स्क्रीन में यहीं पे उसको देख लेना। तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदाई। Take care, love you all. जय हिंद, जय भारत।